नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से ADDA MCQ GK में। दोस्तों, rajasthan High court practice set की rajasthan GK और current affairs की सीरीज़ में दोस्तों एक और ये practice set, और क्योंकि इससे पहले भी कुछ हम पढ़ चुके हैं, आपने देखे भी होंगे, अगर नहीं देखे हैं तो इस प्लेलिस्ट में जाइए, अभी आई बटन दिख रहा होगा आपको, इस प्लेलिस्ट में जाकर आप इन सभी क्लासेस को देख सकते हैं, जिसमें दोस्तों हमने राजस्थान के जीके और current affairs के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की चर्चा की है। तो ये प्रश्न आपके लिए ज़रूर महत्वपूर्ण साबित होंगे, प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखें। और एक चीज़ और, एक और प्लेलिस्ट बनी दोस्तों rajasthan High court LDC exam के नाम से, उस प्लेलिस्ट में जाओगे तो आपको हिंदी और इंग्लिश के टॉपिक वाइज, टॉपिक वाइज दोस्तों सारे जो practice set है वो मिल जाएंगे, तो उनको भी जाकर अवश्य देखें, ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होंगे। तो शुरू करने से पहले इस practice set को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया इस चैनल को तो सब्सक्राइब कर लें, पास में स्थित बेल आइकन भी दबा लें ताकि समय समय पर नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहे क्लासेस अपलोड होने पर। तो देखते हैं दोस्तों, शुरू करते हैं आज के हमारे पहले प्रश्न के साथ। पहला प्रश्न है आपके सामने, राजस्थान में झोरावा गीत है। तो देखिएगा दोस्तों, राजस्थान में झोरावा गीत क्या है। तो पहला विकल्प दे रखा है आपको एक विरह गीत, दूसरा दे रखा है दोस्तों एक जन्मोत्सव गीत, वधु विदाई गीत, या फिर दोस्तों फसल रोपने के समय गाया जाने वाला गीत। तो ये मुख्यतः दोस्तों एक कैसा गीत है, एक विरह गीत है। कैसा गीत है दोस्तों? विरह गीत। अविकल्प यहाँ पर हमारे राइट आंसर हो जाएगा। मुख्यतः दोस्तों ये शेखावाटी क्षेत्रों में गाया जाता है, अविकल्प राइट होगा यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए, सेकंड नंबर है आपके सामने, राई नृत्य के नाम से जाना जाता है। तो राई नृत्य के नाम से दोस्तों कौन सा नृत्य जाना जाता है? अति महत्वपूर्ण प्रश्न, कई बार पूछा जा चुका है। तो पहला विकल्प दे रखा है यहाँ पर गवरी नृत्य, दूसरा दे रखा है दोस्तों घूमर नृत्य, तीसरा वालर नृत्य और चौथा दे रखा है यहाँ पर चरी नृत्य। तो राई नृत्य के नाम से जाना जाने वाला गीत है दोस्तों यहाँ पर गवरी नृत्य। अविकल्प यहाँ पर हमारे राइट आंसर होगा। ये दोस्तों भीलों का नृत्य है, भील जनजाति का नृत्य है, भीलों का नृत्य, पुरुष प्रधान नृत्य है, पुरुष प्रधान नृत्य है। तो हमारे अविकल्प यहाँ पर सही उत्तर होगा। अगला देखिए, अगला है दोस्तों तीन नंबर प्रश्न आपके सामने, राजस्थान में बंगड़ी आभूषण पहना जाता है। तो अति महत्वपूर्ण प्रश्न, और आभूषणों से भी एक ना एक प्रश्न जरूर मिलता है हर एग्जाम में, कोई भी एग्जाम हो राजस्थान का। तो देखिएगा जो बंगड़ी आभूषण है वो पहना जाता है दोस्तों कहाँ पर? पहला विकल्प दे रखा है सिर पर, दूसरा दे रखा है हाथों में, तीसरा दोस्तों गले में या पैरों में। तो बंगड़ी नामक आभूषण ये पहना जाता है दोस्तों हाथों में। विकल्प ब हमारे यहाँ पर सही उत्तर होगा।
अगला देखिए, अगला है दोस्तों चार नंबर, हमीर महाकाव्य का लेखक कौन था? तो पहला दे रखा है कवि राजा श्यामल दास, दूसरा नयनचंद्र सूरी, तीसरा जी एच ओझा, चौथा दे रखा है यहाँ पर नैणसी। तो हमीर महाकाव्य के जो लेखक है वो है दोस्तों यहाँ पर नयनचंद्र सूरी। विकल्प ब हमारे यहाँ पर राइट आंसर होगा, ध्यान रखिएगा। और इसमें दोस्तों किसमें, हमीर का महाकाव्य में रणथंभौर के चौहानों का, रणथंभौर के चौहानों का दोस्तों उल्लेख मिलता है, चौहान वंश का इसमें उल्लेख मिलता है। अविकल्प हमारे यहाँ पर राइट आंसर होगा। और देखिएगा दोस्तों यहाँ पर अगर बात करें एक और रचना है वीर विनोद, कई बार इसके बारे में भी प्रश्न पूछा जाता है। वीर विनोद रचना है दोस्तों श्यामल दास की, श्यामल दास की, ध्यान रखिएगा। यहाँ पर जी एच ओझा की दोस्तों बात करें तो इन्होंने दोस्तों बीकानेर और डूंगरपुर का इतिहास बताया जी एच ओझा ने। और नैन सिंह की बात करें दोस्तों, जिन्हें मारवाड़ का अबुल फजल कहा जाता है, इनकी जो रचना है वो है दोस्तों नैण सिंह की ख्यात। ब विकल्प हमारे यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ब विकल्प होगा, शायद मैंने अ विकल्प लिखा, ब विकल्प होगा दोस्तों। हमीर महाकाव्य के लेखक कौन है? नयन चंद्र सूरी। अगला देखिए पांच नंबर है, नाथों का मंदिर स्थित है। तो पहला विकल्प दे रखा है दोस्तों महामंदिर जोधपुर में, दूसरा दे रखा है दोस्तों उदयपुर में, तीसरा अजमेर या जयपुर। तो नाथों का मंदिर है दोस्तों महामंदिर जोधपुर में। अविकल्प यहाँ पर हमारे राइट आंसर होगा। नाथों की दोस्तों मुख्यतः दो शाखाएं हैं। कितनी शाखाएं हैं? दो। पहली शाखा की बात करें तो पहली शाखा है दोस्तों यहाँ पर माननाथी शाखा। कैसी है दोस्तों? माननाथी शाखा। दूसरी की बात करें तो दूसरी है दोस्तों यहाँ पर बैरागी शाखा। कैसी? बैरागी शाखा। जो माननाथी शाखा है वो तो है दोस्तों जोधपुर में, बैरागी शाखा है दोस्तों पुष्कर, राताडूंगा पुष्कर में। कहाँ पर है? राताडूंगा। इसको भी ध्यान रखिएगा, थोड़ा डीपली भी पूछे तो राताडूंगा पुष्कर में है ये। अविकल्प हमारे यहाँ पर राइट होगा आंसर। छह नंबर देखिए, गालव ऋषि का आश्रम कहाँ स्थित है? तो गालव ऋषि का जो आश्रम है दोस्तों वो कहाँ पर है? पहला दे रखा है जोधपुर, दूसरा जयपुर, तीसरा अजमेर, चौथा सिरोही। तो जो गालव ऋषि का जो आश्रम है वो कहाँ पर है? वो है दोस्तों गलता जी जयपुर में। गलता जी जयपुर में। विकल्प ब यहाँ पर राइट आंसर होगा।
और गलता जी को या गालव ऋषि के आश्रम को दोस्तों इस स्थान को तोताद्री भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तोताद्री। तो इसको भी ध्यान रखिएगा, ब विकल्प राइट। अगला देखिए सात नंबर, रणकपुर मंदिर का मुख्य शिल्पी कौन था? तो रणकपुर मंदिर का दोस्तों मुख्य शिल्पी कौन था? पहला दे रखा है वांछा, दूसरा अर्बुद, तीसरा दीपा या देपाक, चौथा दे रखा है यहाँ पर हरदास। तो रणकपुर मंदिर का जो मुख्य शिल्पी था वह था दोस्तों यहाँ पर दीपा या फिर दे, देपाक। स विकल्प हमारे राइट आंसर होगा यहाँ पर। और इसका निर्माण दोस्तों चौदह सौ चौदह सौ उनचालीस ईस्वी में, चौदह सौ उनचालीस ईस्वी में कुंभा के शासनकाल में, किसके शासनकाल में? कुंभा के शासनकाल में दोस्तों इसका निर्माण हुआ था। और आदिनाथ ऋषभदेव को ये समर्पित है। किसको समर्पित है? आदिनाथ ऋषभदेव को। तो ये भी प्रश्न पूछा जा चुका है कि ये जो मंदिर है ये किसे समर्पित है? आदिनाथ ऋषभदेव को। तो स विकल्प है हमारे यहाँ पर राइट आंसर। मुख्य शिल्पी कौन थे? दीपा या देपाक। अगला देखिए आठ नंबर है, रामसागर वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है। तो रामसागर दोस्तों वन्यजीव अभ्यारण्य ये कहाँ पर है? तो देखिएगा पहला विकल्प दे रखा है बांसवाड़ा, दूसरा चित्तौड़, तीसरा बारां या धौलपुर। तो ये है दोस्तों धौलपुर में। विकल्प द हमारे राइट होगा आंसर। नौ नंबर देखिए, अलाउद्दीन खिलजी ने मेवाड़ पर आक्रमण किया था। तो अलाउद्दीन खिलजी ने दोस्तों मेवाड़ पर कब आक्रमण किया? तो पहला दे रखा है दोस्तों यहाँ पर बारह सौ छियानवे, दूसरा बारह सौ पचासी, तीसरा बारह सौ अड़सठ या बारह सौ तीन में। तो ये दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी ने बारह सौ तीन ईस्वी में, बारह सौ तीन ईस्वी में दोस्तों यहाँ पर रावल रतन सिंह के शासनकाल में आक्रमण किया था इसने। और यहाँ पर दोस्तों रावल रतन सिंह के नेतृत्व में दोस्तों केसरिया हुआ था। इस पर एक प्रसिद्ध फिल्म भी बनी है, आपको पता भी होगा। तो इनके नेतृत्व में तो हुआ था दोस्तों केसरिया, और रानी माँ पद्मिनी के नेतृत्व में, पद्मिनी के नेतृत्व में दोस्तों जौहर हुआ था। क्या हुआ? जौहर हुआ था। और मलिक मोहम्मद जायसी की एक रचना है दोस्तों पद्मावत, पद्मावत मलिक मोहम्मद जायसी की, मलिक मोहम्मद जायसी की एक रचना है ये पद्मावत। इसमें दोस्तों इसका उल्लेख मिलता है, वर्णन मिलता है। और अलाउद्दीन दोस्तों इसको जीतने में भी सफल हुआ था।
और इसका नाम बदलकर इसने दोस्तों खिजराबाद रख दिया था। तो विकल्प द हमारे यहाँ पर राइट आंसर होगा। 1303 में दोस्तों आक्रमण किया था, ऐतिहासिक जोर भी हुआ था इस समय। अगला देखिए 10 नंबर है, राजस्थान सेवा संघ की स्थापना कब हुई? तो पहला विकल्प दे रखा है दोस्तों 1919, दूसरा 1921, तीसरा 1924, चौथा दे रखा है 1926। तो राजस्थान सेवा संघ की जो स्थापना है वो दोस्तों कब हुई? ये हुई दोस्तों 1919 में और महाराष्ट्र के वर्धा में, महाराष्ट्र के दोस्तों वर्धा में इसकी स्थापना विजय सिंह पथिक, हरिभाई किंकर, केसरी सिंह बारट के नेतृत्व में हुई थी। अविकल्प राइट होगा आंसर यहाँ पर। अगला 11 नंबर देखिए, कौन से पॉलिटिकल एजेंट जोधपुर में अठारह सौ सत्तावन में अठारह सौ सत्तावन के विप्लव में मारे गए थे? तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर कौन मारा गया। पहला विकल्प दे रखा है मैकमोहन, दूसरा कर्नल टॉड, तीसरा मेजर सावर्स या बर्टन। तो दोस्तों अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जोधपुर में दोस्तों मैकमोहन, जोधपुर में मैकमोहन यहाँ पर मारा गया था। अविकल्प यहाँ पर दोस्तों राइट आंसर होगा। और दोस्तों पॉलिटिकल एजेंट था जो मैकमोहन, ये दोस्तों आउवा ठाकुर कुशाल सिंह के विरुद्ध युद्ध में दोस्तों ये मारा गया था। उस समय दोस्तों दो युद्ध हुए थे, एक तो हुआ था चेलावास का युद्ध, चेलावास का युद्ध, एक हुआ था दोस्तों बिथोड़ा का युद्ध, बिथोड़ा का युद्ध। तो सन में तो कंफ्यूजन होना ही नहीं चाहिए दोस्तों, अठारह सौ सत्तावन है, अठारह सौ सत्तावन, ये भी दोस्तों अठारह सौ सत्तावन जो डेट थी। तो बिथोड़ा तो हुआ था दोस्तों 8 सितंबर को, और चेलावास की बात करें तो इसके 10 दिन ही पश्चात 18 सितंबर को। तो डेट इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, ध्यान रखिएगा। बिथोड़ा पहले बैठा फिर चेला, पहले बैठा फिर चेला, ध्यान रखिएगा। पहले बिथोड़ा का युद्ध हुआ था 8 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को, और चेलावास दोस्तों 18 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को। इसे काला गोरा का युद्ध भी दोस्तों कहा जाता है। तो अविकल्प हमारे यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला देखिए 12 नंबर है, चित्तौड़ का प्राचीन नाम था। तो देखिएगा पहला विकल्प दे रखा है यहाँ पर जांगड़, दूसरा सिवी, तीसरा चित्रकूट और चौथा दे रखा है यहाँ पर दोस्तों मरु। तो देखिएगा चित्तौड़ का जो प्राचीन नाम था वो था दोस्तों यहाँ पर चित्रकूट। चित्रांगद मौर्य के ने दोस्तों यहाँ पर शासन किया था, इसलिए दोस्तों चित्रकूट इसका नाम था, प्राचीन नाम। स विकल्प यहाँ पर हमारे राइट आंसर हो जाएगा।
अगला देखिए, अगला है दोस्तों तेरह नंबर, बीकानेर का प्राचीन नाम क्या था? तो बीकानेर का प्राचीन नाम क्या था दोस्तों? ये था क्या? पहला विकल्प दे रखा है जांगड़, दूसरा सीवी, तीसरा मध्यमिका या मरु। तो बीकानेर का प्राचीन नाम था दोस्तों जांगड़ प्रदेश। अविकल्प हमारे यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला देखिए दोस्तों, खेजड़ी का पेड़ संबंधित है। तो खेजड़ी का पेड़ दोस्तों किससे संबंधित है? अब देखिए पहला विकल्प दे रखा है गोगा जी, दूसरा दे रखा है दोस्तों तेजा जी, और दूसरा दे रखा है तेजा जी, तीसरा दे रखा है पाबू जी, चौथा है दोस्तों देव जी। तो खेजड़ी का जो पेड़ है दोस्तों, ये आपने अगर कहानी सुनी है कि गांव गांव गोगा, गांव गांव खेजड़ी, या फिर गांव गांव खेजड़ी, गांव गांव गोगा, तो बस गोगा जी से ये संबंधित है। ध्यान रखिएगा किससे है, गोगा जी से संबंधित है। इसे दोस्तों समी वृक्ष भी कहा जाता है, इसे समी वृक्ष भी इसे कहा जाता है। और इसका जो वानस्पतिक नाम है वो है दोस्तों प्रोसोपिस सिनेरेरिया, प्रोसोपिस सिनेरेरिया इसका है दोस्तों वानस्पतिक नाम। डेट एक है दोस्तों महत्वपूर्ण डेट, इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ तिरासी को इसे दोस्तों राज्य वृक्ष का दर्जा प्राप्त हुआ। राज्य वृक्ष का दर्जा प्राप्त हुआ था इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ तिरासी को। पाँच जून, पाँच जून उन्नीस सौ अट्ठासी को, पाँच जून उन्नीस सौ अट्ठासी को इस पर पाँच पैसे का, पाँच पैसे का डाक टिकट भी जारी हुआ था। और आपको ये भी पता होगा कि दशहरा के दिन, दशहरा के दिन दोस्तों खेजड़ी की पूजा होती है। अविकल्प यहाँ पर हमारे राइट आंसर है। बाकी इन सभी जानकारी को ध्यान रखिएगा। मुख्यतः डेट दोस्तों राज्य वृक्ष कब घोषित हुआ, इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ तिरासी को राज्य वृक्ष का दर्जा मिला था इसे। ये इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा प्रश्न घुमाकर पूछ सकते हैं, ये अच्छा प्रश्न है। अगला देखिए पंद्रह नंबर, जीवन कुटीर के गीत निम्न में से किसके द्वारा लिखा गया? तो जीवन कुटीर के गीत दोस्तों किसके द्वारा लिखा गया? तो पहला दे रखा है यहाँ पर जयनारायण व्यास, दूसरा हरिभाऊ उपाध्याय, तीसरा हीरालाल शास्त्री या गोकुल भाई भट्ट। तो देखिएगा दोस्तों जीवन कुटीर के जो गीत है ये किसके द्वारा लिखा गया? ये लिखा गया दोस्तों हीरालाल शास्त्री के द्वारा। स विकल्प यहाँ पर हमारे राइट आंसर होगा। एक और गीत है दोस्तों पढ़ले प्रतीक्षा नमो नमः, पढ़ले प्रतीक्षा नमो नमः, ये भी गीत दोस्तों 1930 में हरि हीरालाल शास्त्री के द्वारा, किसके द्वारा? हीरालाल शास्त्री के द्वारा लिखा गया था। और स विकल्प हमारे यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
अगला देखिए सोलह नंबर है दोस्तों, संत दरियाव जी राम स्नेही संप्रदाय की किस शाखा के प्रवर्तक थे? तो देखिएगा दोस्तों, पहला विकल्प दे रखा है शाहपुरा, दूसरा सिंहतल, तीसरा रैण या फिर खेड़ापा। तो संत जो दरियाव जी है दोस्तों, ये किस शाखा के दोस्तों प्रवर्तक थे? रैण शाखा के। किस शाखा के दोस्तों? रैण शाखा के। स विकल्प यहाँ पर राइट आंसर होगा। राम स्नेही संप्रदाय की दोस्तों चार पीठ है। कितनी? चार पीठ है। पहली पीठ की बात करें तो ये है दोस्तों यहाँ पर आपके शाहपुरा, जो कि कहाँ पर है दोस्तों? भीलवाड़ा में, जो कि पहले विकल्प में हमारे दे रखा है। कहाँ पर है? भीलवाड़ा में। इसकी स्थापना दोस्तों रामचरण जी ने की थी। किसने की थी? रामचरण जी ने की थी। दूसरी बात करें अगर दोस्तों हमारे रैण, देखिए रैण की तो की थी किसने? संत दरियाव जी ने। और रैण है दोस्तों मेड़ता में। कहाँ पर है? मेड़ता में। और इसकी जो स्थापना की थी वो की थी दरियाव जी ने। और बात करें तो और है दोस्तों आपके खेड़ापा। तो खेड़ापा दोस्तों ये है जोधपुर में। ये शाखा कहाँ पर है दोस्तों? जोधपुर में, पीठ जोधपुर में। इसकी स्थापना रामदास जी ने, रामदास जी ने की थी, रामदास जी ने। और बात करें सिंहतल, ये है दोस्तों बीकानेर में। कहाँ पर है? बीकानेर में। इसकी जो स्थापना है वो की थी दोस्तों हरिराम दास जी ने, हरि राम दास जी ने। तो मुख्यतः ये चार पीठें हैं। कई एग्जामों में दोस्तों ये प्रश्न पूछा जा चुका है इन पीठों में से कि जो राम स्नेही संप्रदाय की पीठ है भीलवाड़ा की शाहपुरा वाली स्थापना रामचरण जी ने, सिंहतल बीकानेर की दोस्तों हरिदास जी ने स्थापना की थी, रैण जो मेड़ता में दरियाव जी ने, और खेड़ापा दोस्तों ये जोधपुर में इसकी रामदास जी ने। तो ध्यान रखिएगा, अति महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार घुमा फिरा कर पूछा जाता है, मिलान करने से संबंधित भी आपको पूछ सकते हैं। तो विकल्प हमारे वैसे तो स होगा राइट, क्योंकि हमें पूछा था दोस्तों संत दरियाव जी ने किसकी की थी? रैण की। स विकल्प राइट है। अगला देखिए सत्रह नंबर है, निम्नलिखित में से राजस्थान का कौन सा जिला कानन मेला से संबंधित है? तो राजस्थान का दोस्तों कौन सा जिला है जो कानन मेला से संबंधित है? पहला दे रखा है टोंक, करौली, बाड़मेर या उदयपुर। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर बाड़मेर हो जाएगा ये। और वसंत ऋतु में ये मेला लगता है, ध्यान रखिएगा। स विकल्प हमारे यहाँ पर राइट आंसर है। अगला देखिए, अगला है दोस्तों अठारह नंबर, निम्नलिखित में से किस जिले में भीमलाट विजय स्तंभ स्थित है? तो भीमलाट विजय स्तंभ दोस्तों किस जिले में है? ये है दोस्तों भरतपुर में, बयाना भरतपुर में है ये।
ब विकल्प यहाँ पर राइट आंसर है। और ये दोस्तों जो भीमलाट का विजय स्तंभ है ये बनाया था समुद्रगुप्त ने, समुद्रगुप्त ने, ध्यान रखिएगा। और भी विजय स्तंभ है दोस्तों, तनोट जैसलमेर में भी एक विजय स्तंभ है। तनोट मंदिर के आगे दोस्तों आपने देखा होगा अगर गए हैं तो जैसलमेर में दोस्तों तनोट माता के मंदिर में वहाँ पर जिंदा अभी बम भी पड़े हैं, कांच में अभी सुरक्षित है, देखे होंगे आपने अगर गए हैं तो। और बात करें तो चित्तौड़ में भी दोस्तों विजय स्तंभ है, ये भी आपको पता होगा। ब विकल्प वैसे हमारे भीमलाट का पूछा था भरतपुर बयाना में। अगला देखिए 19 नंबर है, देश हितैषणी सभा को स्थापित की गई थी। तो देश हितैषणी सभा को कब स्थापित की गई? पहला 2 जुलाई 1867, 2 जुलाई 1880, 2 जुलाई 1870 या 2 जुलाई 1877। तो ध्यान रखिएगा 2 जुलाई 1877 में। कब? 2 जुलाई 1877 में महाराणा सज्जन सिंह इसके अध्यक्ष थे दोस्तों देश हितैषणी सभा के, और सामाजिक सुधार हेतु इसका गठन किया गया था। द विकल्प यहाँ पर राइट है। अगला देखिए, अगला है 20 नंबर, गणेश्वर सभ्यता किस काल से संबंधित है? तो गणेश्वर सभ्यता दोस्तों किस काल से होगी? पहला दे रखा है हड़प्पा या लोह युग, ताम्र या कांस्य युग या फिर पूरा पाषाण। तो ध्यान रखिएगा ताम्र या कांस्य युग से ये संबंधित है। कांतली नदी, कांतली नदी के दोस्तों ये किनारे हैं गणेश्वर सभ्यता। आर सी अग्रवाल ने के नेतृत्व में इसकी खुदाई हुई थी, ध्यान रखिएगा। स विकल्प सही उत्तर है यहाँ पर। अगला देखिए 21 नंबर देखिए दोस्तों, बनास नदी का उद्गम स्थल है। तो 21 नंबर है बनास नदी का उद्गम स्थल। पहला दे रखा सीहोर क्षेत्र, देवास के निकट खमनौर की पहाड़ियाँ या हरिपुरा गांव। तो बनास नदी का जो उद्गम स्थल है ये है दोस्तों यहाँ पर खमनौर की पहाड़ियाँ। स विकल्प यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। राजसमंद में है ये, राजसमंद में, ध्यान रखिएगा। खमनौर से दोस्तों ये होते हुए बनास नदी राजसमंद जाती है। खमनौर राजसमंद से होते, राजसमंद से उद्गम है तो ऐसे इसका। राजसमंद से होते हुए चित्तौड़ की ओर, चित्तौड़ की ओर जाते हुए भीलवाड़ा, भीलवाड़ा जाते हुए दोस्तों सवाई माधोपुर, सवाई माधोपुर से वापस टोंक, टोंक से दोस्तों अजमेर, अजमेर से जाकर ये चंबल में मिल जाती है। ध्यान रखिएगा इसके बारे में भी इसका क्रम है। तो स विकल्प राइट होगा आंसर यहाँ पर। अगला देखिए 22 नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो देखिए यहाँ पर नदी दे रखी है, यहाँ पर सहायक नदी दे रखी है। तो माही की सहायक नदी दोस्तों पहला दे रखा है यहाँ पर अनास, लूणी की दे रखा है दोस्तों बांडी, और काली सिंध की दोस्तों निवाज, और या फिर बनास की सागी। तो बनास की दोस्तों यहाँ पर सागी नहीं है। सागी यहाँ पर दोस्तों लूणी की सहायक है। किसकी है? लूणी की। तो द विकल्प यहाँ पर हमारे राइट हो जाएगा आंसर। अगला देखिए तेईस नंबर है, कौन सा सुमेलित नहीं है? तो पहला दे रखा है मृदा का प्रकार, दूसरा दे रखा है दोस्तों जिला। तो देखिए लाल लोमी डूंगरपुर में और पर्वतीय मृदा उदयपुर में, या पीली भूरी दोस्तों बीकानेर में, या फिर गहरी मध्यम काली ये कोटा में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों पीली भूरी, ये बीकानेर में नहीं पाई जाती। ये मुख्यतः दोस्तों अरावली के पश्चिमी क्षेत्रों में पाई जाती है पीली भूरी। तो बीकानेर में तो आपको पता होगा कि रेतीली जो मिट्टी है, रेतीली मिट्टी पाई जाती है। और पीली बोली को दोस्तों हम एंटीसोल सिरोजम मर्दा भी कहते हैं। ये मुख्यतः अरावली के पश्चिमी जिलों में, अरावली के पश्चिमी जिलों में दोस्तों पाई जाती है ये पीली भूरी। तो बस आसान ही था वैसे तो, बीकानेर को देखते ही पता चलता है कि यहाँ पर तो रेतीली मिट्टी पाई जाती है। स विकल्प राइट हो जाएगा यहाँ पर। अगला चौबीस नंबर है, चंबल नदी पर इसके ऊपर से नीचे प्रवाह से बने बांध बैराज का सही क्रम है। तो देखिएगा दोस्तों, चंबल नदी पर जो बांध बना है, चार बांध बने हैं दोस्तों ये। अब ये पूछा है ऊपर से नीचे का क्रम, तो ऊपर से नीचे का जो क्रम है वो ध्यान रखिएगा, पहला गांधी सागर, फिर दोस्तों यहाँ पर राणा प्रताप सागर, फिर जवाहर सागर, फिर है दोस्तों कोटा बैराज। और दोस्तों इस परियोजना में, चंबल नदी परियोजना में एमपी और एमपी और राजस्थान की हिस्सेदारी है। इससे दोनों राज्य लाभान्वित होते हैं दोस्तों पचास पचास फीसदी हिस्सेदारी के साथ। अविकल्प सही उत्तर होगा यहाँ पर। अगला देखिए पच्चीस नंबर है, भीमसागर और छापी सिंचाई परियोजनाएं किस जिले में स्थित है? तो भीमसागर और छापी परियोजनाएं ये दोस्तों किस में है? पहला विकल्प दे रखा है सवाई माधोपुर, कोटा, टोंक या फिर झालावाड़। तो ये है दोस्तों झालावाड़ में। विकल्प द हमारे राइट आंसर होगा यहाँ पर। छब्बीस नंबर देखिए, राजस्थान में कौन सी गौर वंश नस्ल नहीं है? तो देखिएगा कौन सी है जो गौर वंश की नस्ल यहाँ पर नहीं है। अब इसका अर्थ ये हुआ कि गाय की नस्ल कौन सी नहीं है इसमें से। तो देखिए पहला विकल्प दे रखा है दोस्तों मालवी, तो मालवी तो दोस्तों है यहाँ पर, और मेवाती भी दोस्तों है, और नागौरी भी है, लेकिन नाली यहाँ पर नहीं है। नाली एक भेड़ की नस्ल है। किसकी नस्ल है? भेड़ की। तो विकल्प ब हमारे यहाँ पर राइट होगा आंसर। अगला देखिए सत्ताईस नंबर, कौन सा सुमेलित नहीं है? अब यहाँ पर दे रखे अभ्यारण्य और यहाँ पर दे रखे इनकी स्थिति, यानी कि ये किस जिले में स्थित है। तो पहला देखें अगर केला देवी अभ्यारण्य, तो ये दोस्तों दे रखा है करौली में, तो ये तो यहाँ पर सही है दोस्तों। ताल छापर अभ्यारण्य ये चूरू में है, तो ये भी सही है। रामसागर वन विहार, रामसागर और वन विहार ये दोनों ये दोस्तों हैं धौलपुर में। और टॉडगढ़ रावली, टॉडगढ़ रावली दोस्तों दे रखा है कहाँ पर? भीलवाड़ा में। तो ये भीलवाड़ा में ना होकर कहाँ पर है दोस्तों? इस ये अजमेर, पाली और दोस्तों राजसमंद में विस्तृत है, राजसमंद में, तो ध्यान रखिएगा। द विकल्प राइट है यहाँ पर। अगला देखिए 28 नंबर, अरावली प्रदेश में परिस्थिति संकट के कारण है। तो अरावली प्रदेश में दोस्तों परिस्थिति संकट के कारण कौन कौन से हैं इसका देखिएगा। तो यहाँ पर वनोन्मूलन, भूमि अवकर्षण, जल प्रदूषण और खनिज खनन दे रखा है। तो ध्यान रखिए यहाँ पर एक तो वनोन्मूलन है दोस्तों, परिस्थिति की संकट का कारण वनों की कटाई हो रही है, भूमि अवकर्षण भी है दोस्तों, और यहाँ पर देखिए जल प्रदूषण कोई किसी प्रकार से प्रभावित नहीं करता दोस्तों अरावली को परिस्थिति के संकट की नज़र में। और एक खनिज, जो खनिज का खनन हो रहा है दोस्तों वहाँ पर अरावली का खनन किया जा रहा है। तो ये तीन मुख्यतः कारण है, 1, 2 और 3। तो 1, 2 और 3 किस में है? ये विकल्प अ में, विकल्प अ राइट होगा। अगला देखिए 29 नंबर है, राजस्थान में कृषि जलवायु प्रदेश सेकंड बी लूणी बेसिन का संक्रांति मैदान में कौन से जिलों का समूह सम्मिलित है? तो सेकंड में बी में दोस्तों जो सम्मिलित है क्षेत्र वो है मुख्यतः देखिएगा सिरोही जिला, पाली जिला और जालोर। तो इनमें से सिरोही जिला, पाली जिला और जालोर अ विकल्प में, अ विकल्प राइट हो गया यहाँ पर। अगला देखिए 30 नंबर है, राजस्थान में पहला रेल मार्ग प्रारंभ किया गया था। तो राजस्थान में दोस्तों पहला जो रेल मार्ग है ये प्रारंभ किया गया दोस्तों अप्रैल, अप्रैल 1874 में। कब प्रारंभ हुआ? अप्रैल 1874 में। और आगरा फोर्ट से बांदी कुई के मध्य दोस्तों ये पहली रेल चली थी। ब विकल्प यहाँ पर हमारे राइट होगा। अप्रैल 1874 राजस्थान में आगरा फोर्ट से बांदी कुई। भारत का पूछे तो भारत में दोस्तों अठारह सौ तिरपन में, अठारह सौ तिरपन में, अप्रैल अठारह सौ तिरपन में बम्बई से ठाणे के मध्य, बम्बई से ठाणे के मध्य प्रथम रेल चली थी। तो इसका भी आप ध्यान में रखिएगा। तो 1874 में तो चली थी कहाँ पर? राजस्थान में, और 1853 में दोस्तों भारत में। अगला देखिए 31 नंबर है, थार एक्सप्रेस का बाड़मेर जिलों में भारतीय अंतिम रेल स्टेशन है। तो ध्यान रखिएगा कौन सा रेलवे स्टेशन है। पहला दे रखा है दोस्तों पचपदरा, दूसरा यहाँ पर दे रखा है बालोतरा, तीसरा दे रखा है दोस्तों यहाँ पर रामसर और चौथा दे रखा है मुनाबाव। तो ध्यान रखिएगा बाड़मेर जिले में जो भारतीय अंतिम रेलवे स्टेशन है वो है दोस्तों यहाँ पर मुनाबाव। ध्यान रखिएगा द विकल्प यहाँ पर सही उत्तर होगा। थार एक्सप्रेस दोस्तों आपको पता होगा ये अठारह जनवरी अठारह जनवरी अठारह फरवरी है, सॉरी अठारह फरवरी 2006 को दोस्तों इसकी शुरुआत हुई थी। पाकिस्तान को जाती है, आपको पता भी होगा ये। द विकल्प राइट आंसर है यहाँ पर। अगला देखिए बत्तीस नंबर है, राजस्थान में एस्बेस्टोस उत्पादन की दो अग्रणी जिले हैं। तो देखिए राजस्थान में एस्बेस्टोस उत्पादन के जो दो अग्रणी जिले हैं, तो पहला दे रखा है चित्तौड़ राजसमंद या उदयपुर डूंगरपुर, प्रतापगढ़ कोटा या भीलवाड़ा टोंक। तो उदयपुर डूंगरपुर यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, विकल्प ब सही उत्तर होगा। अगला देखिए तैंतीस नंबर है, कौन सा सुमेलित नहीं है। तो देखिए यहाँ पर खनिज दे रखे हैं, यहाँ पर खनन क्षेत्र दे रखे हैं। तो पहला दे रखा है लौह अयस्क, और ये दोस्तों इसका जो खनन क्षेत्र है नाथरा की पाल, तो ये तो दोस्तों यहाँ पर सही है। तांबा का पूर्व बनेड़ा और खोदरीबा ये भी दोस्तों यहाँ पर सही है। एस्बेस्टोस की बात करें तो झामर कोटड़ा, एस्बेस्टोस मुख्यतः झामर कोटड़ा से नहीं ऋषभदेव और खैरवाड़ा से निकाला जाता है, और झामर कोटड़ा से तो रॉक फॉस्फेट निकाला जाता है, रॉक फॉस्फेट ध्यान रखिएगा। और जिप्सम दोस्तों जामसर, ये भी यहाँ पर सही है, तो स विकल्प है जो यहाँ पर सुमेलित नहीं है। अगला देखिएगा चौंतीस नंबर है, राजस्थान के चार प्रमुख चावल उत्पादक जिले हैं। तो मुख्यतः दोस्तों चावल का जो उत्पादन होता है वह राजस्थान के दोस्तों उत्तरी जिलों में, अब बात करें तो हनुमानगढ़ और गंगानगर की, और इसके अलावा कुछ जगह है जैसे अजमेर और बांसवाड़ा में भी होता है। तो विकल्प ब हमारे यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। मुख्यतः चावल के उत्पादक जिले दोस्तों गंगानगर और हनुमानगढ़ है, विकल्प ब राइट है यहाँ पर। पैंतीस नंबर देखिए अगला, राजस्थान के दो अग्रणी कपास उत्पादक जिले हैं। तो राजस्थान के दो अग्रणी कपास उत्पादक जिले, तो देखिएगा कपास उत्पादक जिलों का पूछा है, तो ये भी दोस्तों अग्रणी जिले हैं गंगानगर और हनुमानगढ़। द विकल्प यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। कपास का उत्पादन गंगानगर और हनुमानगढ़ में होता है, श्री गंगानगर और हनुमानगढ़ में, तो द विकल्प राइट है यहाँ पर। अगला देखिए, अगला दोस्तों अब यहाँ से थोड़े आपके करंट के क्वेश्चन शुरू हो रहे हैं। जिन किसी को भी पता नहीं है कि करंट कैसा आने वाला है तो ध्यान रखिएगा, एक तो आपके international current affair, national current affair और राजस्थान का current affairs तीनों आएगा, ध्यान रखिएगा तीनों आने वाला है। राजस्थान के भरोसे मत रहना कि केवल राजस्थान के आएगा, इंटरनेशनल भी आने वाला है, अंतर्राष्ट्रीय, राष्ट्रीय और राज्य स्तरीय current affairs ये तीनों आएंगे। भूगोल के पर्सन हैं आपके आएंगे, बाकी भारत का इतिहास नहीं आएगा, भारत के भूगोल के तीन पर्सन आने वाले हैं। current affairs के लगभग पंद्रह से चौदह या फिर चौदह से पंद्रह कह सकता हूँ, चौदह से पंद्रह क्वेश्चन आएंगे यहाँ पर।
लेकिन जो वेटेज ज़्यादा रहेगा वो राजस्थान का रहेगा। इसका हम कह सकते हैं कि जो वेटेज है वो ज़्यादा दोस्तों राजस्थान के करंट अफेयर का रहेगा। और जो लगभग अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर के प्रश्न भी तीन से चार पूछे जा सकते हैं। और भारत के जो करंट अफेयर के प्रश्न बात करें दोस्तों राष्ट्रीय करंट अफेयर की, तो इसके भी तीन से चार प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो ये मॉडल जो पेपर है दोस्तों प्रैक्टिस सेट, उसी के आधार पर बनाया गया है। गारंटी है दोस्तों तीन क्वेश्चन है भूगोल के आएंगे भारत के भूगोल से, बाकी राजस्थान की कला संस्कृति, राजस्थान के इतिहास और राजस्थान के दोस्तों भूगोल के क्वेश्चन है वो आने वाले हैं। तो ध्यान रखिएगा ये पैटर्न रहने वाला है। अगला देखिए, तो हमारे क्वेश्चन की ओर आते हैं। अगला तो क्या यही प्रश्न है दोस्तों करंट के शुरू हो रहे हैं। भारत गौरव रेल का मुख्य उद्देश्य है, तो भारत गौरव रेल का दोस्तों जो मुख्य उद्देश्य है ये कौन सा है? ये है दोस्तों दो अंतिम विकल्प दे रखा है, राजा और उनके शाही स्थानों के बीतते हुए युग को पुनः दर्शाने हेतु। तो विकल्प द राइट आंसर होगा यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए सैंतीस number, the study of administration के लेखक कौन है? तो द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन ये अब ये किताब है जो चर्चित जो किताबें होती है जो दोस्तों चर्चा में रहती है उससे संबंधित क्वेश्चन एक गारंटी के साथ पूछा जाएगा। तो द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन के लेखक है दोस्तों वुडरो विल्सन, विकल्प ब यहाँ पर हमारे राइट होगा आंसर। अगला देखिए अड़तीस नंबर, विश्व व्यापार संगठन का की स्थापना का वर्ष है। तो अब ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं जो पुराने तो होते हैं लेकिन पूछे जा सकते हैं दोस्तों, ध्यान रखिएगा। तो विश्व व्यापार संगठन की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी उन्नीस सौ पंचानवे में, विकल्प ब राइट होगा यहाँ पर। अगला देखिए उनचालीस नंबर, भारत में दो हज़ार बीस इक्कीस में सकल जोड़े गए मूल्य यानी चालू कीमतों पर औद्योगिक क्षेत्र का अंश था। तो भारत की दृष्टि से पूछा है तो ये औद्योगिक क्षेत्र का अंश था दोस्तों पच्चीस दशमलव नौ प्रतिशत, स विकल्प राइट है यहाँ पर। अगला देखिए चालीस नंबर है, भारत में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम किस वर्ष बनाया गया? मिसलेनियस क्वेश्चन ऐसे पूछे जाएंगे, पुराने होंगे लेकिन वर्तमान में करंट की दृष्टि से पूछा जा सकते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन को हमने सम्मिलित किया इनमें। तो देखिएगा भारतीय राष्ट्रीय जो खाद्य सुरक्षा अधिनियम है, अब ये प्रश्न कैसे बनते हैं, क्यों बनते हैं दोस्तों? क्योंकि ऐसी योजनाओं से दोस्तों जो ये खाद्य सुरक्षा अधिनियम है, इससे आप जानते हैं कि गरीब तबके के जो लोग होते हैं उनको यहाँ पर गेहूं उपलब्ध कराया जाता है, गेहूं मुहैया करवाया जाता है। तो ये वैसे चर्चा में ही रहते हैं, लेकिन जो इनके अधिनियम होते हैं या फिर ये शुरुआत इनके कब होती है, ऐसे क्वेश्चन है जो पूछ लिए जाते हैं। तो भारत में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा जो अधिनियम है ये बनाया गया था दोस्तों कब? तो ये बनाया गया दो हज़ार तेरह में, सविकल्प राइट यहाँ पर। अगला देखिए इकतालीस नंबर है, दो हज़ार बाईस में भारत मानव विकास सूचकांक में प्रथम कोटि प्राप्त करने वाला राज्य है। अब ये देखिए, अब ये राजस्थान के नहीं और राष्ट्रीय करंट अफेयर का क्वेश्चन है। तो देखिएगा, अगर ऑप्शन में आपको राजस्थान दिख जाता है तो देखिएगा राजस्थान तो आपको ऐसे देख के नहीं करना है, ध्यान रखिएगा ऐसे आंकड़े पढ़ कर जाइएगा, पता होना चाहिए आपको। अब करंट कहाँ से पूछा जाएगा, अब वो लगभग आप छः से आठ महीनों के तो पढ़ के जाइए, और बाकी ज़्यादा पढ़ते हैं तो अच्छी बात है, लेकिन छः से आठ महीनों के दोस्तों जो करंट अफेयर है वो एकदम से अच्छे से तैयार करके जाइएगा, इनसे बाहर लगभग नहीं जाने वाला। लेकिन पूरा नहीं पूछते हैं, अब वो high court की दोस्तों इच्छा होगी, लेकिन हमने यहाँ पर पूरा जो पैटर्न है वो उसी के आधार पर बनाए हैं कि किस प्रकार के क्वेश्चन है वो आने वाले हैं, और इन्हीं में से क्वेश्चन दोस्तों आपको जरूर देखने को मिलेंगे, भले एग्जाम के बाद आप देख लीजिएगा। तो देखिएगा, जो भारत के मानव विकास सूचकांक में प्रथम स्थान प्राप्त किया है केरल ने प्राप्त किया है, अविकल्प राइट होगा यहाँ पर। अगला देखिए बयालीस नंबर, किस परियोजना का उद्देश्य ग्रामीण स्तर की आधारभूत सुविधाओं की मॉनिटरिंग करना है? तो ये है दोस्तों ई ग्राम स्वरोजगार योजना का उद्देश्य है, है कि ग्रामीण स्तर की जो आधारभूत सुविधाएं होती हैं उनकी मॉनिटरिंग करें। स विकल्प राइट है यहाँ पर। अगला देखिए, अगला 43 नंबर है, योजना जिसमें राजस्थान सरकार द्वारा कृषिगत कार्य करने करते हुए दुर्घटनाग्रस्त होने पर दो लाख रुपए तक की सहायता का प्रावधान किया गया है, वह है। तो वह कौन सी योजना है दोस्तों जिसमें कृषिगत कार्य कर रहे हैं आप और किसी दुर्घटना का अगर शिकार हो जाते हैं तो दो लाख रुपए की सहायता आपको सरकार देगी। तो वह योजना है दोस्तों यहाँ पर राजीव गांधी कृषक साथी सहायता योजना, ध्यान रखिएगा, स विकल्प राइट है यहाँ पर। अच्छा क्वेश्चन है ये भी थोड़ा। अगला 44 नंबर है, एशियाई युवा एथलेटिक्स 2022 में भाग लेने वाले सिद्धार्थ चौधरी किस एथलेटिक्स इवेंट से जुड़े हैं? अब ये क्वेश्चन क्या पूछा है कि सिद्धार्थ चौधरी का जो संबंध है वो किस खेल से है? तो ध्यान रखिएगा इनका संबंध है किससे? गोला फेंक से, शॉर्ट पुट, गोला फेंक से। अविकल्प राइट है यहाँ पर। अगला देखिए 45 नंबर है, किस शहर में वर्ल्ड सूफी म्यूजिक फेस्टिवल जहान खुसरो का आयोजन नवंबर 2022 में किया गया है? तो नवंबर 2022 में दोस्तों वर्ल्ड सूफी म्यूजिक फेस्टिवल का आयोजन ये हुआ है दोस्तों कहाँ पर? जयपुर में। विकल्प ब राइट होगा यहाँ पर। अगला देखिए 46 नंबर, किस दिन राजस्थान की नई ग्रामीण पर्यटन नीति लागू की गई? अब देखिए कोरोना से जब हाल बेहाल हो गए थे दोस्तों, पर्यटन के हालत खस्ता हो गई थी, तो यहाँ पर ये जो पर्यटन नीति है ये लागू की गई आनन फानन में 12 दिसंबर 2022 को। द विकल्प दोस्तों ध्यान रखिएगा राइट है यहाँ पर। अगला देखिए सैंतालीस नंबर है, दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन ग्लेशियर पर तैनात होने वाली प्रथम महिला अधिकारी कौन सी बनी जो राजस्थान की है? अब ये अब भारत की दृष्टि से भी अच्छा क्वेश्चन बनता है।
ध्यान रखिएगा। राजस्थान की दृष्टि से भी अच्छा क्वेश्चन बनता है। राजस्थान की दृष्टि से क्यों बनता है? क्योंकि तैनात होने वाली जो महिला अधिकारी वो राजस्थान की है, तो ध्यान रखिएगा। ये कौन है? ये दोस्तों कैप्टन शिवा चौहान, द विकल्प राइट हो जाएगा यहाँ पर। ये दोस्तों पहली महिला अधिकारी बनी है जो आ, सबसे ऊंचे दुनिया के जो सियाचिन ग्लेशियर है युद्ध क्षेत्र, वहाँ पर तैनात हुई है, वहाँ पर इनकी पोस्टिंग हुई है। तो द विकल्प राइट है यहाँ पर। 48 नंबर देखिए, सरसों अनुसंधान निदेशालय स्थित है, तो ये भी अच्छा क्वेश्चन है थोड़ा, भरतपुर में है दोस्तों, द विकल्प राइट है यहाँ पर। अगला देखिए 49 नंबर, एशिया का सबसे बड़ा कृषि फोरम राजस्थान के निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? तो ये राजस्थान के दोस्तों सूरतगढ़ गंगानगर में है, स विकल्प राइट हो जाएगा यहाँ पर। अगला देखिए 50 नंबर, मिशन सुरक्षा चक्र का संबंध किस जिले से है? तो मिश्र सुरक्षा चक्र का संबंध दोस्तों है बाड़मेर जिले से, ब विकल्प राइट होगा यहाँ पर। चलिए ये थे दोस्तों आपके करंट rajasthan GK के टॉप जो 15 क्वेश्चन है वो पुरानी भर्ती परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं ये क्वेश्चन, और राजस्थान की परीक्षा में भी जरूर महत्वपूर्ण साबित होंगे। यकीन मानिएगा इन्हीं में से एक क्वेश्चन है वो आपके आएगा, और प्रैक्टिस सेट और भी पढ़े हैं हमने, आप प्ले लिस्ट में जाकर जरूर देखें, आपको मिल जाएंगे वो। तो धन्यवाद, मिलते हैं जल्दी हमारी नई क्लास में कुछ ऐसे ही महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।